नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल mayacreations में। और यहाँ पे आज मैं सेकंड पार्ट लेके आई हूँ वीडियो का, जो कि 48 साइज़ में हमने स्टिचिंग करी है इस वीडियो में। तो आप पहली बार आए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके दबा लीजिएगा बेल आइकन, जिससे जब भी मैं लेटेस्ट अपडेट्स डालूँ इसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और ये हमारी जो अस्तर वाली ब्लाउज़ है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको उल्टी तरफ से अस्तर रख के इसको सिलाई चला लेंगे गले पर। और उसके बाद जो है एक सिलाई चलाने के बाद हम इसे टर्न कर लेंगे, इसलिए ये विदाउट पाइपिंग ये गला बनेगा। और वीडियो लास्ट तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ में आपको इसकी कटिंग की वीडियो अगर आपको देखनी है तो आपको लिंक उसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से इसकी कटिंग पार्ट फर्स्ट वीडियो भी देख सकते हैं। और फर्स्ट टाइम मैंने 48 साइज़ में स्टिचिंग, स्टिचिंग की वीडियो ये डाली है। फिर एक सिलाई यहाँ से मारेंगे, तो सबसे पहले नीचे हमने ये सिलाई मार दी है। और गले पे जो है हम कॉर्नर राउंड पे, हमारा जो राउंड है उस पे हम थोड़े-थोड़े कट्स लगा लेंगे सिलाई के अंदर ही, क्योंकि जब तक आप राउंड्स पे कट नहीं लगाते हैं तब तक आपकी जब, जब आप फोल्ड करते हैं तो उसकी फिनिशिंग अच्छी नहीं आती है और आपका गला अच्छे से नहीं बैठता है, तो इसलिए ये करना ज़रूरी है। उसके बाद से आप इसको सीधे साइड में टर्न कर लीजिए। तो इससे क्या होगा कि आपको नीचे में भी पट्टी जोड़, एक्स्ट्रा पट्टी जोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी और पाइपिंग लगाने की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपका गला बन के रेडी हो गया। आप सीधे सीधे बस एक सिलाई चला दीजिए एकदम किनारे पे और ये एकदम बैठ जाएगा अच्छी तरीके से। तो ये बहुत इजी मेथड है गला बनाने का। अगर आपको गला पाइपिंग बनाने नहीं आता है तो ये एक सॉल्यूशन है आपके पास कि आप ऐसे भी ब्लाउज़ का गला बना सकते हैं। देखिए काफ़ी फिनिशिंग के साथ ये गला जो है हमारा बन के रेडी हो गया है। और एक सिलाई गले पर और एक सिलाई हम नीचे की तरफ भी चला देंगे।
जब आप सिलाई चला लें तो दोनों को मैच करके और आपको दे देना है यहाँ पे कम से कम पाँच इंच की प्लेट। तो ये बैक साइड में ही हम पाँच इंच की एक प्लेट देंगे। हमने यहाँ पे अंदाज़े से दिया है, हमें अंदाज़ा है पाँच इंच का, तो आप भी दे दीजिएगा पाँच इंच का नाप के। तो ये पीछे का पोर्शन कंप्लीट हो गया है। अभी जो है हमें आगे का भी सेम टू सेम हमें सिलाई चला लेनी है और इसमें भी हम कुछ ऐसा ही करेंगे, इसको उल्टी साइड से ही जो है वो अस्तर को सिलाई चलाएंगे और एक ही बार चारों तरफ से नहीं चलाएंगे क्योंकि इसे भी हमें टर्न करना है, तो हम बस इधर चलाएंगे। और इसमें आपको जब आप ऐसे टर्न कर देंगे तो आपको आगे की तरफ भी पाइपिंग डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे भी बना सकते हैं। देखिए हमने ये गले की तरफ से ही टर्न कर दिया है, ये हमारा गला हो गया। अब इस पे पाइपिंग आपको लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये गला ऐसे ही रेडी हो गया है। बहुत इजी एंड सिंपल वे में ये bloujestiching हमने की है कि जो नए लोग सिलाई सीखना चाहते हैं या जो नए हैं अभी, तो उनके लिए ये बहुत इजी है। और ये चारों तरफ से आपको अस्तर को चिपका लेना है सिलाई चला के। और सेम आपको सेकंड पोर्शन के साथ जो हमारे आगे का हिस्सा है, आपको दूसरे पोर्शन के साथ भी यही करना है जैसे हमने इसमें किया है। तो सेम टू सेम इसे भी हम रेडी कर लेंगे एक ही बार। अगर आप किसी और साइज़ की ब्लाउज़ की कटिंग चाहते हैं, सिंगल कटोरी, डबल कटोरी या yolk patti या सादा ब्लाउज़ कोई भी, तो आप एक बार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मैं कोशिश करूँगी कि मैं उस डिमांड को जो है वो पूरा करूँ। वैसे तो मैंने ऑल साइजेस में ऑल तरीके की ब्लाउजेज़ की वीडियो डाली हुई है अपने चैनल में, फिर भी अगर आपको किसी चीज़ अभी किसी भी वीडियो की ज़रूरत हो तो एक बार आप मुझे बताइएगा ज़रूर। ये देखिए दूसरा भी हमने ऐसे ही रेडी कर लिया।
जब आप अस्तर को चिपका लें पूरी तरीके से तो यहाँ पे अब बारी आती है प्लेट्स की। तो प्लेट्स भी, पे भी आपको हाफ हाफ इंच कपड़ा लेके और सिलाई चला लेनी है। ये प्लेट्स हम रेडी कर लेते हैं। ये देखिए आपकी दोनों, ये दोनों तरफ की प्लेट्स हमने रेडी कर ली है। अब यहाँ पे बारी आती है हमारी yolk patti की, जो कि हम ब्लाउज़ के नीचे जोड़ते हैं। तो इसे भी आपको ऐसे ही सिलाई करनी है उल्टी तरफ से और इसे भी हमें टर्न कर लेना है। तो टर्न करने का एक फ़ायदा ये है कि आपको अलग से पट्टी लगा के जोड़नी, जोड़ना नहीं पड़ेगा और फिनिशिंग भी ज़्यादा आती है। तो आपको ये है कि नीचे से पट्टी जॉइंट करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जहाँ पे भी आप टर्न करें उसके ऊपर से एक सिलाई ज़रूर चला दें ताकि वो अच्छी तरीके से वहाँ का कपड़ा बैठ जाए। और आपको घुमा के ऊपर से ही सारे चारों तरफ से सिलाई चला लेनी है इस पर। और ऐसे ही आपको दोनों तरफ की yolk patti को रेडी कर लेना है। और ये जो एक्सेस कपड़ा बचता है आपका अस्तर से जो बाहर निकल जाता है, जो एक्स्ट्रा ब्लाउज़ पीस में निकल जाता है, उसे आप काट करके और निकाल भी सकते हैं, छांट सकते हैं या वैसे भी रहने दे सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए हम इसको yolk patti ज्वाइंट करेंगे तो ये ऐसे ज्वाइंट होगी। ये जो एक्सेस कपड़ा है देख, देख सकते हैं आप यहाँ पे बचा है, वो आप काट कट काट करके निकाल सकते हैं। और yolk patti जोड़ने के बाद फिर से हमने फ्रंट की साइड से एक सिलाई मार दी है ऊपर ताकि ये अच्छी तरीके से बैठ जाए।
तो आप देख सकते हैं एक ही साथ आपका सारा कुछ रेडी होता जा रहा है। देखिए ये कपड़ा एक्स्ट्रा जो है इसे हम छांट के निकाल देंगे। ये हमारा फ्रंट का हिस्सा हो गया। इसे अब हम यहाँ पे शोल्डर ज्वाइन कर लेते हैं। पहले नाप लेंगे कि हम अगर छोटा बड़ा होगा ना तो शोल्डर की तरफ से हम थोड़ा सा कट करके निकाल भी सकते हैं, क्योंकि नीचे से तो हमने टर्न करके ऑलरेडी बना लिया है तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है। यहाँ पे शोल्डर हमने ज्वाइन कर लिया है। दो सिलाई चला लें, कभी भी शोल्डर पे दो सिलाई चलाएं। ये हमारा दूसरा हिस्सा, इसे इसे इसमें भी हम सेम टू सेम yolk patti जोड़ के और आ, इसे भी शोल्डर हम ज्वाइंट कर लेंगे। तो इतना मैं आपको स्किप करके दिखा देती हूँ। ये देखिए दोनों yolk patti हमने जोड़ ली है, दोनों एकदम बराबर है। ये आपको देखना पड़ेगा दोनों हिस्से का जो सिलाई है वो एक बराबर आए। ये अब यहाँ पे बचती है हमारी हुक पट्टी जिसमें हमें हुक लगाना है। तो ये है हमारे पास कपड़ा, ये अस्तर का कपड़ा है। हम इस तरफ से लगाएंगे, डबल फोल्ड करके सिलाई चलाएंगे और इसके बाद इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे ऐसे, और एक सिलाई किनारे की तरफ चला देंगे इस पे। तो ये हमारी हुक और कच पट्टी भी हो जाएगी। बहुत आसान है इसको बनाना। ये देखिए हो गई, ये एक तरफ की रेडी हो गई। तो ये हो गई हमारी पट्टी बन गई है। और ये जो है ये दूसरी साइड में हम ऐसे ऐसे ज्वाइन करेंगे। दोनों को अलग-अलग तरीके से ज्वाइन करना है। हुक पट्टी और कच पट्टी एक ही तरीके से ज्वाइन नहीं होती है। देखिए इसको अंदर के साइड रख करके और इसको ये कच पट्टी ऊपर की तरफ फोल्ड करनी है। तो ये जो ऊपर की तरफ फोल्ड होगी उस पर हमारा कच बनेगा और जो अंदर की तरफ फोल्ड हुई है उस पर हमारा हुक बनेगा। ये हमारा आस्तीन। तो आस्तीन में जैसे कि आप कटिंग वीडियो में देख सकते हैं, आस्तीन की लंबाई चौड़ाई जो है वो छोटी होने के कारण हमने जो है वो कपड़ा बनाया था। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ कि कैसे आप जो है वो टुकड़े जोड़ सकते हैं और वो अंदर की तरफ चला जाता है, पता भी नहीं चलता है कि आपने जॉइंट किया हुआ है।
आपको दोनों साइड से ऐसे बराबर से जोड़ लेना है। ऊपर से एक सिलाई चला लेनी है ताकि ये बैठ जाए। तो ये देखिए अभी ये ब्लाउज़ का आस्तीन है, तो हमें भी इसे भी उल्टे साइड में रख के जॉइंट करना है। देखिए जॉइंट कर लिया हमने। अब इसको अंदर के साइड आप फोल्ड कर दीजिए और यहाँ पे एक सिलाई चला दीजिए। देखिए यहाँ पे अब कहाँ हमने कपड़ा जो है वो जॉइंट किया था वो आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि वो अंदर की तरफ जा चुका है। और चारों तरफ से आपको सिलाई चला के इसको ऐसे बराबर कर लेना है। तो हमने चारों तरफ से अटैच कर दिया है। अब बारी है इसकी हमें ब्लाउज़ में अटैच करने की। तो ये हमारा शोल्डर और यहाँ से हमें ब्लाउज़ का आस्तीन रखना है। तो आस्तीन कभी भी बीचों बीच में जहाँ से आप शोल्डर जॉइन करते हैं वहाँ से आस्तीन का बीचों बीच यहाँ पे कट लगा लें और ऐसे रख के और बीच से ही आप सिलाई चलाना स्टार्ट करें, किनारे से नहीं। तो ये देखिए हमारा जो है वो आस्तीन भी जोड़ के रेडी हो गया है। तो सबसे पहले हम सीधी तरफ से ही इसमें सिलाई चला के एक हल्की सी सिलाई चला लेंगे, हाफ इंच का मार्जिन रख के। और ये जो कपड़ा हमारा घटा बढ़ा हुआ है इसे काट के हम निकाल देंगे, बराबर कर लेंगे।
तो इसको सबसे पहले आपको फ्रंट साइड पे ही सिलाई चला लेनी है। वो इसलिए हम चलाते हैं क्योंकि कभी अगर आपका कपड़ा ऐसा है जो सिलाई उधड़ती है उसमें से या कपड़े के रेशे निकलते हैं तो ये आपका सेफ़ हो जाता है। उससे क्या होता है कि आपका रेशा जो कपड़े निकलते हैं वो वो चीज़ नहीं निकलती है। तो पहले आप फ्रंट में ही रख के और हाफ़ इंच, ज़्यादा नहीं, आधा इंच का मार्जिन रख के और आप सिलाई चला लीजिए और बस अब इसको टर्न कर लीजिए दूसरे साइड में और आप यहाँ से फिटिंग अपना करना स्टार्ट कीजिए। देखिए जैसे हमने टर्न कर लिया है, अब ये हम सिलाई अंदर से चला रहे हैं, यानी कि उल्टे साइड से। बस आपको यही करना है और आपकी जो कमर की फ़िटिंग है और जो सीने की फ़िटिंग है, उस मार्जिन पे आप सिलाई चला के इस ब्लाउज़ की फ़िटिंग कर लीजिए। बस हो गया है ये ऑलरेडी और दे, आपने देखा कि काफ़ी आसानी से और बहुत जल्दी हमने ये ब्लाउज़ तैयार कर लिया है। हमने फ़िटिंग की सिलाई भी चला ली है, एटलीस्ट दो सिलाई आप चलाइए फ़िटिंग के लिए। ये देखिए हम फिटिंग यहाँ पे करेंगे तो 12 इंच पे हमने मार्किंग लगाई है चौथाई भाग पे, चवालीस इंच पे हमारी कमर का, तो ये हमने देखिए मार्किंग लगा लिया है आठ इंच आस्तीन का, बारह इंच, बारह दूनी चौबीस इंच और ग्यारह इंच पे कमर। ये हमारी फिटिंग का मार्किंग हो गया। और सेम टू सेम आपको दूसरे साइड भी ऐसे मार्किंग कर लेना है चौक से। तो ये हमारी हो गया फोर्टी एट का चेस्ट और फोर्टी फोर की कमर, यानी कि बस्ट आपका होगा फोर्टी एट और वेस्ट आपकी होगी यहाँ पे फोर्टी फोर की। तो बस आपको यही फिटिंग करके मार्जिन, और देख सकते हैं आप एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा कपड़ा आपके पास इतना बचा हुआ है, कभी आपको और कपड़ा खोलना पड़े तो इतना कपड़ा एक्स्ट्रा होना चाहिए आपके ब्लाउज़ में। तो बड़ी साइज़ का ब्लाउज़ है लेकिन बहुत इजीली बन गया। दो सिलाई आप चला लीजिए इस पर, दो से तीन सिलाई। तो लगभग हमारा ये ब्लाउज़ देखिए अभी हमारा ब्लाउज़ बन के रेडी भी हो गया है और बहुत अच्छी तरीके से बना है। तो हो होप आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई होगी। प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पे ऐसी ही और वीडियोस के लिए। तब तक के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.